हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Neeshu Vishwakarma. फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी बनारसी ब्लाउज़ की cutting. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बनारसी फैब्रिक है, कपड़ा है ये ब्लाउज़ का, और ये अस्तर है। अब हम इसकी cutting करेंगे। तो अब हमें क्या करना है, मैंने अस्तर ले लिया है, ये फोल्ड हुआ अस्तर है, और जो ब्लाउज़ की लेंथ है वो साढ़े चौदह इंच है, यानी फोर्टीन एंड हाफ है। तो हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे, आप कम भी ले सकते हो। तो यहाँ पर मैंने सिक्सटीन इंच पे निशान लगा लिया है दोनों साइड, और इसको मैं यहाँ पे ये निशान मैंने पूरे कर लिए हैं। अब इसकी cutting कर लेंगे। क्योंकि मैंने ये पीछे से बोट नेक डिज़ाइन में बनाना है, तो इसके जो तीरा है, तीरे का निशान साढ़े सात इंच पे लगेगा। यहाँ पे मैंने साढ़े सात इंच पे तीरे का निशान लगा लिया है, और आर्म होल मैंने सात इंच पे लगाया है। यहाँ पे सात इंच पे लगा लिया मैंने इस तरीके से। और अब इसकी हल्के से गोलाई कर लेंगे ऐसे, और ब्रस्ट साइज हमारा थर्टी फाइव है और बैक थर्टी है। तो यहाँ पे थर्टी पे निशान लगा। टू इंच मैंने इसके प्लेट्स के लिए लिया और दो इंच मार्जिन के लिए। तो ये निशान लग गए, इसकी cutting कर लेंगे। तो यहाँ पर cutting कर ली। अब ये प्लेट पीछे की जो प्लेट्स हैं उसके लिए निशान लगाया मैंने, साढ़े तीन इंच की दूरी पे मैंने निशान लगाया है। अब हम फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे, बैक पार्ट को इसके ऊपर रख के cutting करेंगे इसकी। हमने यहाँ पर cutting कर ली है। अब हम इसके अकॉर्डिंग इसको फोल्ड कर लेंगे, इसके ऊपर बैक पार्ट रख लेंगे। अब हमें क्या करना है, हमें जो फ्रंट पार्ट है हमें एक इंच साइड में से हमें एक इंच ज़्यादा लेना है। तो यहाँ पर साइड में से एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे इस तरीके से।
इस तरीके से। और इसके निशान लगा लेंगे हम। और ये सेम cutting हो जाएगी, सेम निशान होंगे इसमें जैसे हमने बैक पार्ट पे लगाए थे। और इसकी cutting कर लेंगे। हमने इसकी cutting कर ली है, बैक पार्ट को अलग हटा दिया है। अब इसके निशान लगाएंगे हम। यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे हमने निशान लगाना है इस तरीके से। और ऊपर से हम टस्क के लिए यहाँ पे सवा दस इंच पे निशान लगाएंगे। सवा दस इंच पे निशान लगा लिया है। और यहाँ से हम, यहाँ से भी हम साढ़े तीन इंच की दूरी पे निशान लगाएंगे और ये निशान हम मिला लेंगे इस तरीके से। और यहाँ पे दो इंच की दूरी पे निशान लगाएंगे और दो इंच इधर की साइड से लगाएंगे और ये निशान हम इस तरीके से मिला लेंगे। एक इंच हम ऊपर से हमने एक इंच लिया है और इसको सीधा कर लेंगे। और अब arm hole, total arm hole का हम हाफ कर लेंगे। हाफ पे हमने निशान लगा लिया है और इस निशान को हम आर्म होल के साथ मिला लेंगे इस तरीके से। फ्रेंड्स, ये प्रिंसेस कट ब्लाउज़ है। तो इस तरीके से हमने, और यहाँ पे हमने एक इंच अंदर की साइड हमने निशान लगा लिया है फ्रंट पार्ट में। और अब इसकी cutting कर लेंगे। और इसकी भी cutting कर लेंगे हम यहाँ से भी। तो हमारी टोटल cutting हो चुकी है। और यहाँ पे हम कट का निशान लगा लेंगे। सवा दस इंच की दूरी पे हमने टस्क के लिए जो निशान लगाया था, क्योंकि मैंने जो फ्रंट नेक और बैक नेक मैंने बुकरम पे लगाना है, बुकरम पे ही इसकी cutting करनी है। अब ये ब्लाउज़ का फैब्रिक है, बनारसी ब्लाउज़ है ये। सबसे पहले हम बैक पार्ट निकालेंगे इसका। हमें अस्तर के जो cutting की है इसके अकॉर्डिंग ही हमें कपड़े पे भी cutting करनी है। बस आधा या आधा इंच के लगभग हमें एक्स्ट्रा लेना है, बाकी सेम cutting करनी है इस तरीके से। अब हम फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे। सेम cutting करनी है, बस नीचे की साइड से थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना है, आधा इंच इससे थोड़ा ज़्यादा।
और इसकी सेम cutting कर लेंगे। तो हमने cutting कर ली इसकी। अब हमें साइड के जो ये पार्ट है इसकी भी cutting करनी है और इसी में से हमने स्लीव भी निकालनी है। तो हम एक साइड में से ही इनको इस तरीके से रखेंगे, जो अस्तर cutting हमारी पहले ही हो रखी है इस तरीके से रख लेंगे हम। हमने एक पार्ट रखा पहले, उसके बाद हमने दूसरा पार्ट रखा और ऐसे बाकी में से हम ब्लाउज स्लीव निकालेंगे इसकी और इसकी cutting कर लेंगे। सेम cutting होती है जैसे हम इस तरह cutting करते हैं, बिल्कुल फैब्रिक पे भी सेम cutting होती है, बस थोड़ा नीचे की साइड से हम आधा इंच एक्स्ट्रा ले लेते हैं। अब इसमें से हम ब्लाउ अब इसमें से हम स्लीव की cutting करेंगे। इस तरीके से फोल्ड किया हमने, एक बार और फोल्ड किया इसको और स्लीव की लेंथ हमें दस इंच लेनी है। यहाँ पे ग्यारह इंच है, ग्यारह इंच पे मैंने निशान लगाया और यहाँ पे ये आठ इंच है। आर्म होल वैसे काफ़ी है आठ इंच के लिए। इस तरीके से स्लीव cutting हो चुकी है। अब हम इस तरह cutting करेंगे। यहाँ पे ये हम साइड में जॉइंट कर लेंगे इसमें। तो ये स्लीव की cutting हो चुकी है हमारी, अस्तर की और फैब्रिक की दोनों की। तो फ्रेंड्स टोटल cutting हमारी हो चुकी है ब्लाउज़ की। फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। Thanks for watching.